हेलो फ्रेंट्स तो आज में आपको क्लास ट्वाइल थिंद्यार के चैप्टर थर्टीन काले में का पानी दे जिसकी लेखक है धर्मवीर भारती जी यार अच्छी स्टोरी है तो पूरी सुनिएगा चैनल पर नाया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लिए रेट कलर के स सोर करते हुए कीचन में लोटते हुए गलियों में घूपते हुए ये 10-12 वर्स की आयूके होते हैं तो सिर्फ जांगिया ये कहलें या सौट्स कहलें वो पहन कर गंगा मैया की जै बोलकर गलियों में चल पड़ते हैं जैकारा सुनते ही स्त्रियों लड़कियां अपने पूटी बैल पियासा काले में घा पानी दे जब या मंडली किसी घर के सामने रुक कर पानी की पुकार लगाती है तो घरों में सहेच कर रखे पानी से इन बच्चों को सर से पैर तक तर कर दिया जाता है ये भीगे बदन मिटी में लोट लगाते हुए कीचन में लत्पत हो की मिटी में पपड़ी पढ़कर जमीन फटने लगती थी लूग के कारण व्यक्ति बेहोच होने लगते थे पानी की बहुत गिलत थी तब इन पर पानी फेगा जाता था पस पानी की कमी से मरने लगते थे लेकिन बारिस का कहीं नामों निसान नहीं होता था जब पूजा प बावजूद लोग घरों में कठिनाई से गठा किया पानी को इन पर क्यों फेकते थे इस प्रकार के अंद विश्वासों से देश को बहुत नुकसान होता है अगर या सेना इंद्र की है तो वह खुद अपने लिए पानी क्यों नहीं मांग लेती ऐसे पाखंडों के कारण ह था उनके गुलाम बन गए लेखक स्वे मेडक मंडली वालों की उमर का था वह आरश माजी था तथा कुमार सुधार सभा का उपमंत्री था उसमें समाज सुधार का जोस जादा था उसे सबसे जादा मुस्किल अपनी जीजी से थी जो उमर में उसकी मा से बड़ी थी वे कारे लेखक को पुण मिलने के लिए करवाती थी जीजी लेखक से इंदर सेना पर पानी फिक्वाने का काम करवाना चाहती थी उसने साफ मना कर दिया जीजी के कापते हाथों और डगमगाते पाउं से इंदर सेना पर पानी फिका जीजी ने लेखक जीजी से मुह फुलाय रहा, साम को उसने जीजी की दी हुई लड़ू, मट्री भी नहीं खाई, पहले उन्होंने गुस्था दिखाया, फिर उसे गोद में लेकर समझाया, उन्होंने कहा कि यह अंद बिश्वास नहीं है, यदि हम पानी नहीं देंगे तो इंद्र भगवान हमें पानी कैसे देंगे यह पानी की बरबादी नहीं है, यह पानी का अर्द है, जो हम उन पे दान करते हैं, और कहती हैं दान देने पर ही इच्छित वस्त मिलती है, जो लोग हम इच्छा करते हैं दान देने से ही हमें मिलती है, डिस्यों ने दान को महान बताया है, बिना त्याग के दान नहीं होत करोनपती दो-चार रुपे दान में दे दे तो वह त्याग नहीं होता त्याग वह है जो अपनी जरूरत की चीज को जन कल्यान के लिए दे ऐसे ही दान का फल मिलता है लेकक जीजी के तरकों के आगे पस्त हो गया फिर भी वह अपनी जित पर अड़ा रहा है जीजी ने फिर स पानी इन पर फेक कर बुआई करते हैं इसी सहर कस्बा गाउं पर पानी वाले बादलों की फसल आ जाएगी हम बीज बना कर पानी देते हैं फिर काले मेगा से पानी मांगते हैं रिसमुनियों ने भी या कहा है कि पहले खुद दो तबी देवता चौगूना करके यहां आदमी का आचरण है जिससे सबका आचरण बनता है यह था राजा तथा प्रजा सच है यह कहावत सच है गान्दी जी महराज भी यही कहते हैं देखा कहता है कि यह बात पचास साल पुरानी होने के बावजूद आज भी उसके मन पर दर्ज है अनेक संदर्भों में यह बाते मन को कचोड़ती हैं कि हम देश के लिए क्या करते हैं हर छेतर में मांगे बड़ी बड़ी है परत्याग का कहीं नामों निसान नहीं है आज स्वार्त एक मात्र लच रह गया है हम रष्टाचार की बाते करते हैं परंत खुद अपनी जाच नहीं करते काले में गुमरत हैं पानी बलसता है परंत गगरी फूटी की फूटी रह जाती है बहल प्यासे ही रह जाते हैं यहां इस्तितिक कब बदलेगी क्या कोई नहीं जानता तो यह थी इस चैप्टर की समभी फ्रेंड्स पसंदाया हो तो प्लीज जरूर लाइक कीजिएगा चैनल पर नाया हो तो